पंजाब के अम्रत्सर में गोल्डन टेंपल के पास विरासती मार्क पर 32 घंटों के बाद दोबारा से धमाका हो गया है सुबह का समय होने कारण कोई जानी नुकसान नहीं हुआ ये ब्लास उसी जगर के पास हुआ जहां शनीवार देराद घटना घटी थी अभी दर पुलिस पहले हुए ब्लास का कारण पता नहीं लगा पाई है और इसी बीच अब दोबारा ब्लास्ट हो गया इस मामले में पुलिस अभी चुप्पी सादे हुए है सुबह ब्लास की सुचना मिलते ही पुलिस कमिशनर नोनी हाल सी खुद मौके पर पहुँच गए उनके साद डेक्टिव डीसीपी और एसीपी गुलिंदर पालसी नागरा भी मौजूद थे घटना के बाद अमरत सर्थ पुलिस का बम रोतक दस्ता और फॉरेंसिक विभाग की टीमें भी मौके पर पहुँच गई मिटल डिटेक्टर से आसपास का एरया खंगारा जा रहा है सेवेज लाइने वा गट्रे भी जाची जा रही है बियार अमबेटकर के पतीमा से महराजा रंजीत सीम बुत वाले चोक तक एक तरफा रास्ता बंद कर दिया गया है संदिक चीजों को एकत्रित किया जा रहा है पुलिस अभी भी इस मामले में कुछ भी कहने के लिए तैयार नहीं है 32 गंटों में दूसरा ब्लास्ट और इसके कारणों का ना पता लगने से चिंता बढ़ रही है